क्षेत्र में जो भव्य स्मारक मंदिर बनना था उसकी जल्दबाजी में नींव रखी जा रही। सभी साथी ये जानते हैं कि दिल्ली के रविदास जी के मंदिर के टूटने के बाद जननायक जनता पार्टी ने ये वादा किया था और आज जो हमारा लास्ट बजट था उसमें इसकी घोषणा हुई और आज दूसरी बार उसका भूमि पूजन किया जा रहा है। संगठन की जहां बात है, रैली के अंदर तो आप सब ने हर व्यू पॉइंट पर बात सुनी थी। मैं दो तीन चीजें जरूर कहना चाहूंगा कि कल सभी जिला अध्यक्ष, सभी सेलों के अध्यक्षों से हमने चर्चा करी और आज अंबाला और कुरुक्षेत्र लोकसभा के साथियों के साथ भी चर्चा करी और अगले चार दिन में बची आठ लोकसभा को भी हम कवर करेंगे और आगे लोकसभा के अंदर पूरी तैयारी के साथ जैसे डॉक्टर अजय सिंह चौटाला आदेश देंगे पार्टी उतरने का काम करेंगे। और मुझे खुशी है कि हर वर्कर के चेहरे पे वही जोश, वही रौनक है जो पार्टी फॉर्मेशन पे थी, विधानसभा चुनाव में थी या उसके बाद। और इनके सहयोग से पहले से भी ज्यादा ताकत के साथ लोकसभा भी, विधानसभा भी जननायक जनता पार्टी लड़ने का काम करे। और मैं नई सरकार से ये आग्रह करता हूं कि एक विषय बड़ा महत्वपूर्ण है आज के दिन में, जो पिछले दिनों ओलावृष्टि हुई थी उसकी हमने गिरदावरी की एक्सटेंशन करी थी पंद्रह तारीख। आज शाम को गिरदावरी की रिपोर्ट सारे जिलों से आ जाएगी। मेरा नए मुख्यमंत्री से ये आग्रह है, क्योंकि महकमे तो अभी तक किसी को दिए नहीं तो सारे उन्हीं के पास है, कि इमीडिएटली जैसे हम करते थे गिरदावरी रिपोर्ट के अनुसार इमीडिएटली कोड ऑफ कंडक्ट से पहले जितने हमारे फार्मर्स को क्षति हुई थी, क्षतिपूर्ति पोर्टल पर उनने रिपोर्टिंग करी थी, उनको मुआवजा अगले बीस घंटों के अंदर अंदर इशू करे, क्योंकि उम्मीद है कि कल तीन बजे इलेक्शन कमीशन की कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की सूचना आई है, कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा। हमारा वो पीड़ित किसान जिसकी फसल को क्षति हुई है, उसको फिर ढाई महीने से ज़्यादा का इंतज़ार करना पड़ेगा। मैं आज ये आग्रह करता हूं सरकार से कि वो तुरंत प्रभाव से जहां जहां ओलावृष्टि के और बारिश के करके फसल को नुकसान हुआ था, उन सभी फार्मर्स को कॉम्पनसेशन मुहैया कराने का काम करे। और ये भी आग्रह करूंगा जो हमने प्रोजेक्ट्स चलाए थे उनको भी गति के साथ आगे ले जाने का काम करे, उन पे बंदिशें डालने का काम नई सरकार ना करे। बस मैं तो रैली में बोल लिया, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता मेरे को जरूरत है बोलने की।
आपकी कल मुलाकात हुई है पूर्व मुख्यमंत्री से, एक तो ये बताएं कि क्या बातचीत रही और मकसद क्या था कल की मुलाकात का?
मेरा बड़ा अच्छा अनुभव साढ़े चार साल का रहा है। हमने कोई इशू हो तो प्रदेश के हित के लिए फैसले लिए, कभी हमारी लड़ाई नहीं हुई। और आज वो भी उस पद पे नहीं है, मैं भी उस पद पे नहीं हूँ। उम्र में भी वो मेरे से दुगने हैं, मैं पैंतीस का हूँ, वो सत्तर के हैं। और मेरे घर वालों ने इतने तो शिष्टाचार सिखाए हैं कि जब आपसी लड़ाई झगड़े ना हो तो अच्छे तरीके से जरूर धन्यवाद करना चाहिए। और मैं उनका धन्यवाद ही करके आया हूँ कि उनने साढ़े चार साल के अंदर बड़े अच्छे तरीके से इस अलायंस को चलाया था और बड़े अच्छे तरीके से इस अलायंस ने प्रदेश कैसे आगे बढ़े उसके अंदर बहुत निर्णय लिए।
लेकिन कल की मुलाकात के बाद राजनीतिक हलकों में कई तरह की चर्चाएं हुई,
अब चर्चाएं तो साढ़े चार साल से आप भी करते थे, टूटेगा टूटेगा, और मैं आपको कहता था जिस दिन टूटेगा आपको भी नहीं पता चलेगा।
नहीं तो
चर्चा करने वाले लोग तो इस प्रकार की भी चर्चा करते हैं कि हम मैदान में उतरेंगे, किसी एक को लाभ मिलेगा, किसी एक को नुकसान हो।
यही है।
राजनीति के अंदर लाभ किसको होगा, नुकसान किसको होगा, ये मैं और आप तय नहीं कर सकते, ये वोटर्स तय करते हैं। हम हमने हमने जब पार्टी बनाई और लोकसभा में सात सीटों पे उतरे तो सात लाख वोट आए थे। विधानसभा में गए तो बढ़कर पंद्रह परसेंट हो गए। और उसके बाद हम अलग अलग चुनावों में उतरे, मिलकर उतरे, अलग निष्कर्ष आए। पर मुझे खुशी है, दो लोकसभा के साथियों से मैंने चर्चा करी है। हम इस लोकसभा चुनाव को भी आगामी विधानसभा को मद्देनजर लड़ते हुए ही चुनाव को लड़ेंगे। अगर हमें हर सीट पे फोकस लड़ना पड़ेगा तो हर सीट पे फोकस लड़ेंगे। नौ विधानसभाओं से एक लोकसभा हरियाणा की कॉन्स्टिट्यूट होती है। हमारे जो नब्बे भविष्य के उम्मीदवार हैं उनकी भूमिकाओं पर लोकसभा का चुनाव लड़ने का काम।
दस की दस सीट पर लड़ने का फैसला हो गया।
ये अलायंस
अभी चर्चा चल रही है, दो लोकसभा क्षेत्र के साथियों से चर्चा हुई है, बची हुई आठ लोकसभा को हम अगले चार दिन में कवर करेंगे। उसके बाद पार्टी की पी ए सी के आगे हम अपनी रिपोर्ट भी रख देंगे। जो निर्णय संगठन की लीडरशिप का होगा उसके ऊपर काम।
पांच एम एल ए आपके कहीं पांच एम एल ए कहीं ना कहीं खिलाफ नजर आ रहे हैं क्या? क्योंकि पांच एम एल ए जो थे वो दिल्ली भी नहीं गए थे और यहाँ भी नहीं आए।
ये अलायंस इंटरनल चल रहा था, आपने कहा कि अलायंस में बढ़िया चल रहा था, साढ़े चार वर्ष इस अलायंस ने बहुत बढ़िया कार्य किया, फिर क्या कंपेलिंग सर्कमस्टांसेस रहे कि रात रात को ये अलायंस तोड़ना पड़ा? एक दूसरा, जो पच्चीस अक्टूबर I think पच्चीस अक्टूबर बीस सौ उन्नीस को जब दिल्ली में अलायंस स्टिच किया गया था उस रात को, तो ऐसा क्या हुआ कि ग्यारह तारीख को जो अभी जो है फरवरी की उस सोमवार को अलायंस को तोड़ना पड़ा?
इसका
इसको जो है किसने जो है ना
इसका विवरण
इसी में इसी में मेरा भी एक सवाल है, इसी में मेरा एक सवाल है।
pulled out of the alliance और the B J P pulled out of the alliance? इस अलायंस को तोड़ा किसने, बीजेपी ने या जेजेपी ने सर? और क्या कारण रहा कि इसको तोड़ना पड़ा रात रात को?
मैं आपको एक चीज बड़े अच्छे तरीके से कह सकता हूं कि हमने जो आखिरी एन डी ए की हमारी चर्चा की मीटिंग हुई थी उसमें भी ये विषय रखा था कि इक्यावन सौ रुपया पेंशन कर दो, आपके दस सिटिंग एम पी हैं, हम दस के दस सीटों पर आपका साथ देने को तैयार। हमारा एक इशू पूरे घोषणा पत्र का जो हम पूरा नहीं कर पाए वो हमारी मांग थी, उसको हमने रखा। उस इशू के ऊपर विचार के लिए समय मांगा गया और सुबह मैंने तो इस्तीफा नहीं दिया, क्योंकि सी एम रिजाइन करते हैं तो पूरी कैबिनेट रिजाइन हो जाती। मुख्यमंत्री जी ने रिजाइन किया, बीजेपी की बैठक हुई, सरकार वो पहले भी अकेले बना सकते थे, अब भी बनाई है। उस समय उनको हमारा सहयोग चाहिए था, उनने लिया। आज उनको लगा कि हम अपने दम पर बना सकते हैं, उन्हें बना ली।
मेरे पास जो सुविधाएं थी विद इन आवर्स मैंने भी सारी रिटर्न कर दी। मैंने तो चीफ सेक्रेटरी को भी लिख के भेज दिया कि ऑल्टरनेटिव अकोमोडेशन मेरे को दे दी जाए। आज के दिन चौधरी देवीलाल जी के जीवन से एक चीज सीखे हैं, ये राजपाट किसी के बापोती नहीं, ये तो आते जाते की चीज है। मेहनत करेंगे, संघर्ष करेंगे तो और मजबूती के साथ हरियाणा प्रदेश के अंदर विधानसभा में भी सदस्य लेके आएंगे और लोकसभा के अंदर भी हरियाणा को गूंगा नहीं रहने देंगे। इस चुनावों के अंदर ऐसा नेतृत्व जरूर लोकसभा में जाएगा जो जैसे मैंने पांच साल सांसद के बतौर कमेरे की आवाज बनकर लड़ाई लड़ी थी, वो लड़ाई लड़े।
दुष्यंत जी, साढ़े चार साल आप इकट्ठे रहे हैं, अब जब आप लोकसभा चुनाव में जाएंगे क्या इन्हीं कामों के साथ जाएंगे या अपने अलग से बताएंगे कि हमने क्या किया है, हमारा क्या विजन है?
सर व्हिप जारी की गई थी
वो नहीं
आपने कहा चार साल बड़े अच्छे रहे, मुझे लगता है अच्छे रहे हैं तो विजन तो बड़ा क्लियर था। हरियाणा को आधुनिक बनाया, मैं तो खुशी के साथ कहता हूं बीस हजार किलोमीटर इतने छोटे प्रदेश में हम चार साल में रोड नेटवर्क दुरुस्त कर पाए। नौ हजार के टेंडर फ्लोटेड है, ये इसीलिए हो पाया, मेरा विजन अच्छा था।
मतलब यही काम लेकर जाएंगे?
सर, जो आपने व्हिप जारी की थी, एक मिनट, व्हिप जारी की थी आपने कि अनुपस्थित रहना है, ये इस पे ये सवाल उठाए तो पहली बार ऐसी व्हिप
सर, बीजेपी के कुछ एम एल ए विधानसभा में प्रेजेंट थे, उन पे कोई कार्रवाई हो रही है?
पहली चीज तो पहली चीज तो मैं आपको बोलूं, क्योंकि पार्टी की बैठक थी, व्हिप तीन तरह का जारी हो सकता है, यस में वोट करे, नो में वोट करे, एब्सटेन करे।
जारी हुई है,
जब पार्टी को सूचना मिली उससे पहले सेशन की हमने पार्टी रैली तय कर रखी थी हिसार लोकसभा की, तो हमने सबको कहा एब्सटेन करें। दूसरी चीज है, हमारे दस के दस मेंबर्स ने एब्सटेन किया, पांच लोग जो यहां मौजूद थे उनको जो कार्रवाई संगठनिक तौर पे होनी है वो सरदार निशान सिंह जी करेंगे। विधानसभा के तौर पर, लीडर के तौर पर अगर वो व्हिप का उल्लंघन करते तो मेरी जिम्मेवारी थी, मैं जाकर उनकी सदस्यता के ऊपर एक्शन लेता।
तो विधानसभा लेवल पे कोई कार्रवाई नहीं है, पार्टी लेवल पे कार्रवाई हो सकती है, विधानसभा लेवल पे नहीं होगी।
तो आपको क्या लग रहा है, आपको क्या लग रहा है? एम एल ए के तौर पे नहीं लगता आपको? एम एल ए के तौर, मेंबर के तौर पे नहीं आपको लगता उल्लंघन हुआ है?
वोट से एब्सटेन करने के आदेश थे, वो एब्सटेन हुए। पार्टी ने जो कार्रवाई करनी है, और मैं तो देखो सच्ची खरी बात बोल दूं, जो हमारे विचार के थे और जो हमारे साथ लंबे समय तक रहे वो आज भी खड़े। और आपने शायद मेरा इशारा विधानसभा सेशन के दौरान नहीं समझा। मैंने एक बात कही थी, मैं कहा मौसम आ गया, कई आएंगे कई जाएंगे, और ये चीज पूरे देश में आज के दिन हम
मतलब आपने माइनस मान लिया इनको, पांचों को माइनस मान
मैं क्यों अभी बजाऊं? आज भी सेशन होगा तो मेरे पास विप की ताकत है, पार्टी के आदेश अनुसार ही कार्रवाई होगी।
ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर क्या एक्शन लिया जा रहा है या लिया जाएगा?
देखो, निशांत सिंह जी आपको इसके बारे में बेटर ब्रीफ कर पाएंगे क्योंकि स्टेट प्रेसिडेंट वो है।
एक और बताएं,
एक सेकंड, दूसरी चीज है, आज के दिन प्रदेश के अंदर या देश के अंदर विधायक संगठन से बनते हैं, संगठन विधायकों से नहीं बनते। और ये दौर हमारे परिवार ने चार पीढ़ियों तक देखा है। यही पड़ोस वाला एम एल ए हॉस्टल था, गयालाल जी पाइप से उतरे थे और भजनलाल जी के साथ सरकार में और विधायकों को लेके चले गए थे। हमने तो साढ़े चार साल मजबूती से प्रदेश के हित में काम किया, सरकार चलाई। अब कोई अपनी भावना, अपनी इच्छा से कोई राजनीतिक फैसला लेगा, मुझे नहीं लगता हम उसको रोक भी पाएंगे।
एक कैलाश
मगर
लेकिन दुष्यंत जी, विधानसभा के सेशन में भी कहा भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने, दीपेंद्र सिंह हुड्डा बाहर भी कह रहे हैं, जहां भी संबोधन उनका हो रहा है कि ये तो फिक्सिंग मैच हुआ है, वोट काटने के लिए अलग अलग हो गए और इनकी जिस तरीके से अलग अलग हुआ, आप
विजयवर्गीय हरियाणा में आए थे।
चलो हुड्डा साहब से ये बयान दिलवा दो कि मैं उनकी मदद कर दूं, क्या हुड्डा साहब कहेंगे मेरी मदद कर?
क्या रिएक्शन है सर उनके इस बयान पे? ये सब आरोप लगा रहे हैं।
आरोप लगाना बहुत आसान है। आज के दिन पॉलिटिकल पार्टी इसलिए बनती है कि जनता की आवाज को उठाए, जनता की आवाज के ऊपर काम कर पाए। जननायक जनता पार्टी कोई बीजेपी या कांग्रेस या एन एल डी या लोजपा या बसपा या किसी और पार्टी के लिए नहीं बनी। भूपेंद्र हुड्डा तो इसलिए सोचते हैं कि मैं रोहतक कैंडिडेट ना उतारूं, दीपेंद्र चुनाव जीत जाए। मुझे नहीं लगता हमारा एक कार्यकर्ता भी चाहेगा। मैं तो कल का देख रहा हूं घटनाक्रम, छोटे छोटे पार्टियों के नेता भी क्या बोल देते हैं कि ये प्लानिंग से अलग हुए। हमारा कोई मर्जर विलय तो नहीं था बीजेपी में, अलायंस था, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे था। आज भी उसका एक कहीं भी बात हम पूरी होती प्रदेश में देख रहे हैं। और मैंने तो अंतिम बैठक में भी ये कहा कि इक्यावन सौ बुढ़ापा पेंशन कर दो, कितना कितना पैसा लग जाता, साढ़े तीन सौ चार सौ करोड़। क्या हरियाणा के बुजुर्गों के सम्मान के लिए मैं ये लड़ाई भी ना लड़ूं?
उनने अपना सोच के निर्णय लिया, हम अपना सोच के हम अपना सोच के निर्णय लेंगे। मुझे नहीं लगता कि मेरे पे कोई बंदिश है कि मैं कांग्रेस के उम्मीदवारों के आगे उम्मीदवार ना उतारूं या बीजेपी के उम्मीदवारों के आगे उम्मीदवार ना उतारूं।
दुष्यंत जी, आपकी जेपी नड्डा और अमित शाह जी से बात हुई थी, तो उसी वक्त क्यों फैसला हो गया था बीजेपी?
आप वहाँ आप इक्यावन सौ
नहीं, उनने मेरे को अंतिम बैठक के बाद भी इक्यावन सौ वाले इशू पर विचार कर कर रिवर्ट बैक करना था और सुबह मनोहर लाल जी ने बैठक बुला ली, इस्तीफा दे दिया, तो ये क्लियर ही हो गया नई गवर्नमेंट के फॉर्मेशन का पार्ट जननायक जनता नहीं बनेगी, ये हमने बड़े क्लियरली बोल दिया।
आपकी नॉलेज में था या आपको भी अचानक से ही पता चला ये सब?
नहीं, घटनाक्रम तो एक साल से पता था,
अच्छा ये बताएं।
ये तो एक साल अलग अलग इश्यूज पे आप लोगों तक तो हमने टसल नहीं आने दी, क्योंकि हरियाणा के हित में काम हो, ये हमारी प्राथमिकता।
दुष्यंत जी, आप गठबंधन में रहे, आपने दो हज़ार उन्नीस में अलग चुनाव लड़ा, बीजेपी के खिलाफ वोट मांगे थे, अब आप गठबंधन से अलग हो गए, फिर चुनावों में जाएंगे, फिर बीजेपी के खिलाफ वोट मांगेंगे, जनता को कैसे भरोसा
उससे एक साल में क्या क्या हुआ सर?
मैं अभी अभी पवन को ये बात बोल के हटाऊं, अब आपको बोल देता हूं कि क्या क्या मैं कांग्रेस के पक्ष में वोट मांगू, क्या मैं I N L D के, बसपा के, हलोपा के, इनके पक्ष में वोट मांगू?
दिलाएंगे? नहीं नहीं, जनता को ये कैसे भरोसा दिलाओगे कि आप फिर से साथ नहीं जाओगे या फिर
हम अपने कैडर के दम पर अपनी पार्टी के नाम पर वोट मांगेंगे। मैं बीजेपी के साथ रहा हूं तो चीजें मनवाई है, जो चीज हमने जनता के लिए घोषणा करी थी। आज तीन हजार रुपया बेरोजगारी भत्ता मिलता है तो हमने कहा था आज के दिन महिलाओं को पचास परसेंट हिस्सेदारी पंचायतों में, तैंतीस परसेंट डिपो में, आठ परसेंट बी सी को, ये घोषणाएं हमारे घोषणा पत्र का हिस्सा थी जो हम पूरी कर पाए।
दुष्यंत जी, राज्य में
और जो भी पॉलिटिकल पार्टी अलायंस करती है उसकी प्राथमिकता होती है कि उसका जो विजन था जिसके साथ लोगों ने उनको चुन के भेजा वो पूरी कराई जाए, वो हम करवा पाए।
दुष्यंत जी, आपका स्टेट के अंदर रास्ता चलो अलग हो गया, ऊपर आप एनडीए में अलायंस थे, अब आप कह रहे कांग्रेस के साथ हम नहीं जाएंगे, तो रास्ता क्या है?
दुष्यंत जी, ये
अभी भी आप एनडीए की विचारधारा को सपोर्ट करते हैं?
आप मेरे पुराने अलाय पार्टनर आज कांग्रेस के साथ चले गए। आम आदमी पार्टी कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ रही है, दिल्ली में साथ लड़ रहे हैं, उनसे तो पूछो पंजाब में अलग क्यों लड़ रहे हैं। पॉलिटिकल डिसीजन जब ही ले पाएंगे ना जब हमारे मेंबर तो चुन के जाए ऊपर। हमारा तो लक्ष्य ये है कि पार्लियामेंट के अंदर हमारे मेंबर संख्या बल के साथ पहुंचे।
आप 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 एक बार फिर से आप भी उतरेंगे मैदान के अंदर, क्योंकि पहले भी
पार्टी पार्टी मेरी ड्यूटी लगाए, पार्टी रमेश खटक जी की ड्यूटी लगाए, पार्टी सेलवाल जी की ड्यूटी लगाए, पार्टी प्रीतम जी की ड्यूटी लगाए, जिसकी ड्यूटी लगाएगी। कोई एक साथी ऐसा नहीं है जो एक कदम भी पीछे हटे।
आपके, आपके जो चाचा हैं वो बोल रहे हैं कि आप और आपके पिता जेल जाएंगे, ई डी, I T, C B I आपके पीछे पड़ेगी।
मुकदमा उन पे है, मेरे पे नहीं है।
तो वो कह रहे हैं कि सही हुआ कि टाइम
मुकदमा उनके ऊपर चल रहा है, मेरे ऊपर नहीं चल रहा। मुझे घबराने की जरूरत नहीं।
Sir, is there any possibility of post-poll alliance? Is there any possibility of
Possibilities तो राजनीतिक में कब क्या परिस्थिति बन जाए।
You, you were pressing for your own common minimum programs aspect, but when they have not completed, were you still?
Oh, they have completed a lot, my friend. Only one issue was not completed, that was fifty and one hundred rupees old age pension.
तो क्या
मैंने तो धड़ल्ले से मनवाई है चीजें, और मैं खुश हूं कि हरियाणा की जनता को जो वादा हम कर कर आए, अधिकतम वादा हम पूरा कर पाए।
यही असली वजह है।
और मेरे साथ रिश्ते कोई एक के, दो के, पांच के नहीं है। मैं पांच साल एम पी रहा हूं, मेरे सारी पार्टीज के अंदर दोस्त है।
गठबंधन टूटने की यही वजह है इक्यावन सौ वाली।
ये पहले अभी मैं शुरू इससे कर चुका हूं, क्योंकि अभी आठ लोकसभा को हम चार दिन में कवर करेंगे, ये निर्णय उसके बाद।
सर, ये जो अलायंस टूटा है इसमें खट्टर साहब की कोई भूमिका आपको लगती है?
भाई उसका जवाब तो वो दे पाए।
ये आपकी जो असली वजह, आप असली वजह इक्यावन सौ को ही मानते हैं सर, इक्यावन सौ पाँच सौ ना दे पाए।
पॉलिटिकल डिसीजन होगा।
सीट शेयरिंग को लेकर भी बातें हैं कि
ये पॉलिटिकल डिसीजन एन डी ए के अंदर बीजेपी का होगा कि उनने इनकम्बेंट चीफ मिनिस्टर को हटा दिया, तो मैं तो काउंसिल में मिनिस्टर था, साथ ही गया। नई गवर्नमेंट की फॉर्मेशन में हम क्लियर कर चुके थे, we will not be a part. आज के दिन मुझे कोई लालच नहीं है एक कोठी, दो गाड़ी की, एक दफ्तर की। जिस दिन सी एम ने इस्तीफा दिया, पांच मिनट बाद मैंने सारे स्टाफ को बुलाया, thank you किया और कहा गाड़ियां जमा करा दी। आज के दिन कोठी है, खाली कर रहा हूं। जहां पहले पंचकूला रहता था वहां पेंट शुरू करा दिया, पंद्रह दिन में शिफ्ट हो जाऊंगा। ऑल्टरनेट अकोमोडेशन मेरे को मिल जाती है, उसमें सामान शिफ्ट कर दूंगा। ये तो सरकार की दी चीजें सरकार के साथ जाती है और इनके लिए रोने की आदत मुझे नहीं लगता चौधरी देवीलाल जी में थी या उनके बाद हमारे तक किसी में है। मैं एम पी का चुनाव हारा, अठारह जनपद, अगले दिन रंजन बहन को अलॉट हुई, उनको दे के आगे। आज भी उस घर में जाता हूं, मेरे रिश्ते हैं उनके साथ, पांच साल मेरे साथ एम पी थी, मगर कभी मैंने उनको ये तो नहीं बोला कि दो साल तीन साल, या कभी आपने ये सुना हो कि यहाँ मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर बन गया और मैंने बीजेपी को कहा अठारह जनपद वापिस दे दो।
दुष्यंत जी, आपको लगता है दुष्यंत जी
उस पर पूर्व सीएम खड़े हुए हैं, उनका नाम अनाउंस हो गया। आपने दो सीटें कहा है कि दो सीटों पर अभी हम नहीं गए हैं लोकसभा में। करनाल सीट को लेकर जजपा का स्टैंड क्या होगा?
आपको मैंने कहा कि अभी अंबाला और कुरुक्षेत्र के कार्यकर्ताओं से हमने चर्चा करी, आठ लोकसभाओं के कार्यकर्ताओं से हम चर्चा करेंगे। चर्चा कर कर कौन कौन साथी हमें सूटेबल लगते हैं चुनाव लड़ने के लिए, उनको जिम्मेवारियां दे देंगे। जो कार्यकर्ताओं के विचार है वो विचारों को डॉक्टर साहब के और पीएसी के आगे हम ले जाएंगे, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष फिर निर्णय करेंगे, सब पे लड़ने का, किसी पे नहीं लड़ने का, या फोकस सीट्स लड़ने का, फिर वो तो उसके बाद की बात है।
करनाल में जाएंगे सर आप लोकसभा में करनाल मनोहर लाल के खिलाफ?
दुष्यंत जी, अपोजिशन कह रहा है अपोजिशन कह रहा है कि एंटी इनकम्बेंसी जो थी गवर्नमेंट की, उसको चेक करने के लिए सीएम को रिप्लेस किया गया है।
तब तो मैं भी ऑपोजिशन में हूं, नए चीफ मिनिस्टर है, शुभकामनाएं, अब मैं भी चेक किया करूंगा।
Sir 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 इधर
Manohar Lal Khattar ji को हटाने के पीछे क्या कारण मानते हैं आप?
मेरा बड़ा अच्छा अनुभव रहा है, मेरे से मेरे मेरे से दुगनी उम्र के वो थे।
सर नए सीएम सर नए सीएम का ओबीसी फैक्टर एक मास्टर स्ट्रोक बताया जा रहा है। नए सीएम का ओबीसी
मनोहर लाल खट्टर जी को हटाने के पीछे क्या कारण मानते हैं?
आप पहले आप दोनों लड़ लो, किसकी बात कर रहे हो?
सर जवाब दे दीजिए, कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका?
आप जवाब जवाब जवाब।
मेरे से दुगनी उम्र के थे और मेरा साढ़े चार साल का अनुभव उनके साथ बेहद अच्छा रहा। जरूर हमारे मनमुटाव इश्यूज पे, पॉलिसीज पे आए, मगर हमने प्रदेश हित प्राथमिक रहे, इसको सोचते हुए कदम उठा। और कभी भी मुझे नहीं लगता कि कैबिनेट में मैंने कोई फाइल फेंकी या आपकी कलम को कहीं जगह दी कि हमारे बीच में कुछ ऐसा है जिससे स्टेबिलिटी नहीं है। उनने समय समय पर मुझे मुझको लगता है कि अपने एक्सपीरियंस से जरूर कुछ ना कुछ सिखाया होगा जो आने वाले भविष्य में काम आए। और मैं भी मानता हूं साढ़े चार साल जिस पद पर मैं रहा हूं उस पद की गोपनीयता को भी, गरिमा को भी मैंने भी बहुत अच्छी तरह निभाया।
सर नए सीएम को ओबीसी, एक सेकंड
मनोहर लाल खट्टर जी को हटाने के पीछे का क्या कारण मानते हैं आप?
ये तो आप बीजेपी में पूछो,
आप भी अलायंस का हिस्सा रहे, आपको क्या लगता है? आपको क्या लगता है एकदम अचानक इस्तीफा दे देना?
मेरे लगने ना लगने से उनके हटने का क्या मतलब? ये तो उनके संगठन का निर्णय होगा कि उनको रिप्लेस क्यों किया है।
सर, नए सी एम का ओ बी सी कार्ड को एक मास्टर स्ट्रोक बताया जा रहा है। आप नए
बड़ा लिमिटेड टाइम है। मैं मानता हूं कि दो दिन में कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा, ढाई महीने कोड ऑफ कंडक्ट के रहेंगे, दो महीने उसके बाद गवर्नेंस के रहेंगे और इतने में विधानसभा चुनाव का बिगुल बज जाएगा। ये तो हमारे पड़ोस वालों ने भी देखा था शॉर्ट टर्म में क्या हालात हुई थी और क्या परिस्थितियां बनी थी।
तो आप इस
मैं तो ये मानता हूं जो उनको जिम्मेवारी दी है, जिस तरीके से हमने प्रदेश चलाया है, वो उसको आगे लेकर बढ़े। मैं शुभकामनाएं।
दुष्यंत जी, दुष्यंत जी, रविदास मंदिर के शिलान्यास को लेकर आपने कहा कि दूसरी बार हो रहा है।
आपने पड़ोस के राज्य का जिक्र किया पंजाब का, वहां पे चन्नी साहब सी एम बनाए गए थे थोड़े दिन के लिए।
मैं मेरे बात, क्योंकि बैठक चल रही है, ये तो प्रीतम जी और बता देंगे बाद में कि इस मंदिर के जितने लोग थे जिनने शुरू में इसकी मांग करी थी, उनने भी बैठक करी थी, मगर आज किस हड़बड़ाहट में इसको वहां पर प्रस्तावित किया है, मगर हुआ है, मुझे खुशी है और मैं पूरे समाज को शुभकामनाएं देता हूं कि देश का सबसे बड़ा रविदास मंदिर पांच एकड़ के अंदर उमरी गांव में हमने जो पंचायत से प्रस्ताव किया था, आज उसकी नींव रखी गई है और जल्द निर्माण भी शुरू।
एक एक
दुष्यंत जी, आपको लगता है कि जैसे पड़ोसी राज में कांग्रेस ने एक्सपेरिमेंट किया था, यहाँ पे बीजेपी के साथ कुछ ऐसा होगा?
ना कहूं, मेरे संगठन का विषय नहीं है तो बेहतर है।
अच्छा, एक ये बताएं, जैसे आपने बताया कि साढ़े चार साल सरकार बड़ी स्मूथ चली, आपने प्रदेश हित के कार्य उनसे करवाए, ये भी ऑल ऑफ सडन ये झटका मतलब कैसा लगा, कैसा अनुभव रहा?
आप लोग, मैंने यहां करी हो, सेक्रेटरीट करी हो, हरियाणा निवास करी हो, मेरे ख्याल से हर पीसी का क्वेश्चन ये रहता था कि कब टूटेगा, कब टूटेगा। ये झटका मुझे नहीं, आप लोगों को लगा।
नहीं, आप मेंटली प्रिपेयर थे, आपको लगता था कि समझौता कभी ना कभी टूटेगा,
ये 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 तो आप लोगों के लिए झटका था कि पता नहीं चला और सुबह सुबह इतना बड़ा बदलाव हो गया। मैं तो मैं तो मानसिक तौर पर पहले दिन से पहले दिन से तैयार था और कब तक चलेगा और कितना चलेगा ये अलायंस।
आप मानसिक तैयार थे कभी ना कभी भाजपा झटका ऐसा
आप एक बार राकेश जी मेरी सुन लो, ये अलायंस के अंदर ना एक स्टेट, दो स्टेट, पांच स्टेट नहीं, पैन इंडिया है।
आपकी उम्मीद से ज्यादा रहा।
पॉलिटिकल डिसीजंस होते हैं पार्टी कौन सी पहले लेगी और किस परिस्थिति में लेगी, ये उस पर निर्भर करता है। यही पंजाब की असेंबली है, आम आदमी और कांग्रेस के विधायक किस गिरे हुए लेवल पर डिबेट्स कर रहे हैं और वही हाथ मिला के दिल्ली हरियाणा नहीं लड़ रहे। हम शायद उस लेवल पे तो नहीं गिरे। हरियाणा में अभी भी राजनीतिक पृष्ठभूमि का एक लेवल है और मुझे लगता है मैं पैंतीस का हूं, मेरे जीवन काल में तो उसको गिरने नहीं दूं, या मैं तो उसको नहीं घेरूंगा, कोई और घेर दे वो उसकी किस्मत।
मोदी जी को अनफॉलो कर दिया मोदी जी।
तेरे को कर लेता भाई फॉलो।
सर, आपके चाचा कह रहे हैं कि सही हुआ कि टाइम रहते वो आपसे अलग हो गए, वरना अगर आज आप लोग साथ में होते तो उन, आपके साथ वो भी पिस जाते।
अब इसका मैं क्या जवाब दूं? मेरे साथ तो वो कभी आए नहीं, हमें तो काटा था। हमने अपनी शुरुआत करी और बड़े अच्छे तरीके से हरियाणा के हित के लिए हमने कदम उठाए हैं। ना हम पिसे और ना हमने पिसना।
चौटाला सर, एक आपने पचहत्तर प्रतिशत नौजवानों को आरक्षण की बात की, रिजर्वेशन।
सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर इश्यू कर दिया है, जुलाई महीने में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच उसकी रेगुलर हेयरिंग करेगा और जैसे ही उसका निर्णय आएगा वो प्रदेश के युवाओं के लिए हम लागू करेंगे। वो तो एक्ट बन चुका है, इन फोर्स है, क्योंकि हाईकोर्ट ने उसको टर्न डाउन कर दिया तो हम सुप्रीम कोर्ट चले गए थे और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी जहां गवर्नमेंट की तरफ से पिटीशन है, मैं भी अपनी तरफ से अब वकील की इन्वॉल्वमेंट जरूर रखूंगा क्योंकि वो मेरा सपना है और उसको पूरा करने का काम है।
सर जी, दुष्यंत जी एक सवाल है कि वन नेशन वन इलेक्शन का जो प्रस्ताव आया है उसको आप कैसे देखते हैं?
देखो, कोई भी होगा दो हज़ार उनतीस के चुनाव में ही लागू हो पाए और बहुत लंबी रिपोर्ट है, मुझे नहीं लगता आप लोगों को या मुझे भी समय मिला होगा कि ये रिपोर्ट पढ़ ली। मैं इसका आज भी पक्षधर हूं कि देश में एक समय पर चुनाव हो, उससे दोनों तरफ गवर्नमेंट मशीनरी का भी, इलेक्शन कमीशन का भी और पॉलिटिकल पार्टीज का भी बहुत ज्यादा जो खर्चा होता है वो समाप्त हो।
Electoral bond.
Electric board की एक लिस्ट अपलोड हुई है, ना तो किसने किस पार्टी को वो दिया है बॉन्ड, उसका कोई डाटा अभी तक हम देख पाए हैं। मुझे लगता है जितना निष्कर्ष मैं देख पाया हूं उसमें जेजेपी नहीं है। साढ़े चार साल राज में रहा हूं, बट मैं ये विश्वास के साथ कह सकता हूं कि हमारी पार्टी का नाम इलेक्ट्रल बॉन्ड में नहीं। Thank you.